Hello friends, welcome back to Ritisha fun world. तो दोस्तों, आज नवरात्रि के दूसरे दिन, नवरात्रि के दूसरे दिन माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा की जाती है। माता के इस अवतार का अर्थ होता है तप का आचरण, तप करने वाली देवी। उनके हाथ में, इनके इस रूप के हाथ में जप की माला और बाएं हाथ में कमंडल होता है। शास्त्रों के अनुसार माँ ब्रह्मचारिणी जी ने पूर्व जन्म में हिमालय की पुत्री के रूप में जन्म लिया था और भगवान शंकर को पति रूप में प्राप्त करने के लिए घोर तपस्या की थी। यही कारण है कि इनका नाम ब्रह्मचारिणी जी पड़ा। माना जाता है कि जो इस दिन पूजा करता है वह हमेशा उज्ज्वलता और ऐश्वर्य का सुख भोगते हैं। तो आइए दोस्तों, अब मैं बताती हूँ कि इसके पीछे की कथा क्या है। जब ब्रह्मचारिणी देवी जी ने हिमालय के घर में जन्म लिया था, तब नारद जी ने उन्हें उपदेश दिया था और उसके साथ ही शिव जी को पति रूप में प्राप्त करना चाहती थी, जिसके लिए उन्होंने बहुत घोर तपस्या की। इस कठिन तपस्या के कारण उन्हें तपचारिणी अर्थात ब्रह्मचारिणी के नाम से भी जाना जाता है। देवी ने 3000 वर्षों तक टूटे हुए बिल्वपत्र खाए थे। हर दुख सहकर भी शंकर जी की आराधना करती रही। इसके बाद तो उन्हें बिल्व पत्र भी खाना छोड़ दिए थे। फिर कई हजारों वर्षों तक उन्होंने निर्जल व निराहार रहकर तपस्या की। जब उन्होंने पत्तों को खाना छोड़ दिया तो उनका नाम अपर्णा पड़ गया। कठिन तपस्या के कारण देवी का शरीर एकदम क्षीण हो गया था, एकदम पतला सा हो गया था। देवता, ऋषि, सिद्धगण, मुनि सभी ने ब्रह्मचारिणी की तपस्या को अभूतपूर्व पूर्ण कृत्य बताकर सराहना की। उन्होंने कहा कि देवी, आपकी तपस्या जरूर सफल होगी। माँ ब्रह्मचारिणी देवी की कृपा से सर्व सिद्धि प्राप्त होती है। माँ की आराधना करने वाले व्यक्ति के हर कठिन संघर्ष में भी मन विचलित नहीं होता है। माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा के मंत्र। या देवी सर्वभूतेषु माँ ब्रह्मचारिणी रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै नमस्तस्यै नमो नमः। ददाना पदादयम अक्षमाला कमांडलम। देवी प्रसुदति मयि ब्रह्मचारिणोत्तमा। ओम देवी ब्रह्मचारिणे नमः।